Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत सा knitting pattern लेकर आई हूँ। ये जो डिज़ाइन है इसे आप न्यूबॉर्न बेबी के स्वेटर में और अगर आप कोई सूट बना रहे हैं तो उसमें यूज़ कर सकते हैं। जेंट्स स्वेटर के लिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है, लेडीज़ कार्डिगन के लिए अच्छा डिज़ाइन है, कैप, शॉल और मफलर के लिए अच्छा डिज़ाइन है। कोई ब्लैंकेट बना रहे हैं या आप लड़की का फ्रॉक बना रहे हैं तो आप उसमें भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके का डिज़ाइन है। रॉन्ग साइड देख लेते हैं तो रॉन्ग साइड से कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। ये इस डिज़ाइन का रॉन्ग साइड है। तो चलिए शुरू करते हैं इस खूबसूरत से प्यारे से डिज़ाइन को सीखना। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जो है इसके फंदे देखेंगे कि इस डिज़ाइन में आपको कितने फंदे चाहिए। तो ये जो डिज़ाइन है यहाँ पर आपको बॉर्डर कंप्लीट कर लेना है और बॉर्डर के बाद राइट साइड से आप इस डिज़ाइन को शुरू करेंगे। फंदे देखेंगे तो इसमें आपको फोर के मल्टीपल में फंदों को लेना है। देखिए इस तरीके से पूरे आपको जितने भी आप जो भी प्रोजेक्ट बना रहे हो उसमें फोर के हिसाब से फंदे ले लीजिए और प्लस में टू स्टिच लेने से आपका डिज़ाइन सेट हो जाएगा और प्लस में टू एच के फोर के मल्टीपल में प्लस में टू प्लस में टू। राइट साइड से फर्स्ट रो को शुरू करेंगे। नॉर्मल वूल है मेरा, नाइन नंबर की निडल है। पहले नंबर फंदे को हम स्लिप कर देंगे। अगर आप बिनते हैं तो सीधा बिनेंगे, ऊन को अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे जो हैं वो उल्टे बिनेंगे, ऊन को पीछे की तरफ करेंगे। इसके बाद दो फंदों पे हम डिज़ाइन को बनाएंगे। देखिए एक जाली डालेंगे सबसे पहले। देखिए इस तरीके से नहीं, इस तरीके से एक जाली डालनी है। इसके बाद जो ये दो फंदे हैं इसके बीच में से हमें एक फंदा लेना है। देखिए ये जो दो फंदे इसके ठीक बीच में से हमें एक फंदा लेना है। किसी फंदे को बिनना नहीं है, दोनों फंदों के बीच में से एक फंदे को बिन लेना है सीधा। अब फिर से हम एक बार ऊन को सिलाई पे लपेटेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ बिन देंगे। तो यहाँ पे हमने चार फंदे बना लिए, दो फंदों के चार फंदे। देखिए फिर रिपीट करेंगे चार फंदों को। तो सबसे पहले हम दो फंदों को उल्टा बिनेंगे, ऊन को पीछे की तरफ करेंगे, एक जाली बनाएंगे, दो फंदों के बीच में से एक फंदा उठाएंगे, फिर से जो सलाई पर है एक बार ऊन को लपेटेंगे। अब ये जो दो फंदे हैं इन्हें दोनों को एक साथ बिन देंगे। तो दो फंदों के चार फंदे हमने फिर बना लिए। फिर से देखेंगे, दो फंदे उल्टे बिनेंगे, ऊन पीछे करेंगे, एक जाली बनाएंगे, दो फंदों के बीच में से एक फंदा बनाएंगे। ये दो फंदे हैं, इसके बीच में जो जगह है इसमें से आपको एक फंदा उठा लेना है। फिर एक बार ऊन को सिलाई पे लपेटना है। फिर ये जो दो फंदे हैं इनको एक साथ बिन देना है।
चार फंदे हो गए, दो फंदों के हमने चार फंदे बनाए। यही सिलाई जो है आपको पूरे राइट साइड की तरफ रिपीट करनी है, यानी कि यही चार फंदे आपको बार बार रिपीट करने हैं और इसी तरीके से कंप्लीट करना है। दो फंदे उल्टे बिनने हैं, एक बार जाली बनानी है, फिर दो फंदों के बीच में से एक फंदा उठाना है, फिर एक बार ऊन को सिलाई पे लपेटना है, फिर दोनों फंदों को एक साथ बिन देना है। तो दो फंदों के चार फंदे बनाने हैं और दो फंदे उल्टे बिनने हैं। दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे की तरफ, एक जाली, दो फंदों के बीच में से एक फंदा उठाएंगे, एक बार फिर से ऊन को इस तरीके से सिलाई पे लपेटेंगे, फिर दोनों फंदों को एक साथ बिन देंगे सीधा ही। अब ये जो लास्ट के दो फंदे हैं ये आपके डिज़ाइन को सेट करने के लिए हैं, तो इनको हम उल्टा बिनेंगे। एच के फंदे को आपको सीधा बिनना होता है, ये वाला जो फंदा है इसे सीधा बिन के रो को कंप्लीट करेंगे। तो रो फर्स्ट कंप्लीट हो गई है, रो सेकंड आ गई है, रॉन्ग साइड की रो आएगी हमारी ये। इसमें देखिए कैसे बिनना है, पहले फंदे को स्लिप करेंगे, अगर आप बिनते हैं तो इसे उल्टा बिनेंगे। ऊन को राइट साइड की तरफ करेंगे, जो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं आपको वो आपको सीधे बिनने हैं, यानी कि दो फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे बनाए थे जो दो फंदों के, उनको हमें कैसे बिनना है। तो चार फंदों को दो बार बिनेंगे, यानी कि दो फंदों को एक साथ बिनेंगे, दो फंदे एक साथ उल्टे बिनेंगे, फिर से दो फंदे एक साथ उल्टे बिनेंगे। तो वापस से हमारी निडल पे वही दो फंदे आ गए। ऊन को राइट साइड की तरफ करेंगे, दो फंदे सीधे बिनेंगे, फिर से ऊन को अपनी तरफ यानी कि रॉन्ग साइड की तरफ करेंगे। चार फंदों जो हमने बनाए थे राइट साइड पे उनको हमें दो फंदों में बदलना है, यानी कि चार फंदों को आप दो दो फंदे एक साथ करके बिनेंगे, दो फंदे एक साथ बिनेंगे एक बार, फिर से दो फंदे एक साथ बिनेंगे एक बार, दो फंदे सीधे, देखिए फिर ऊन अपनी तरफ, चार फंदों के पहले हम दो फंदे एक साथ बिनेंगे, उल्टा बिनना है आपको ये वाले दो फंदे, फिर दो फंदों को एक साथ बिनना है उल्टा। तो इसी तरीके से आपको रोज सेकंड जो है वो कंप्लीट कर करनी है पूरी। दो फंदे सीधे, ऊन को अपनी तरफ करेंगे, दो फंद जो हमारे चार फंदे हमने बनाए थे दो फंदों के, उसके हमें दो दो फंदे एक साथ बिनने हैं। पहले हम दो फंदों को एक साथ लेंगे उल्टा बिनेंगे, फिर हम दो फंदों को एक साथ लेंगे उल्टा बिन देंगे। तो वापस से हमारे पास दो दो ही फंदे आ जाएंगे। दो फंदे सीधे, फिर ये चार फंदे हैं, इसके दो फंदों को एक साथ सिलाई पे लेंगे, दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे। लास्ट के जो दो फंदे आएँगे वो आपको सीधा बिन के रो को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे आपकी सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। ये टू रो रिपीट पैटर्न है, तो यहाँ पे जो आपका डिज़ाइन है वो भी कंप्लीट हो गया है। जब आप यही टू रो बार बार रिपीट करेंगे तो आपका एक खूबसूरत सा फली वाला डिज़ाइन बन के तैयार हो जाएगा। आप इसे चाहे लाइट कलर में बनाइए चाहे डार्क कलर में बनाइए, आपका सभी कलर में डिज़ाइन अच्छा आता है। सभी एज ग्रुप के लिए अच्छा डिज़ाइन है। किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे बना सकते हैं, सब पर अच्छा बनकर आता है। तो जब आप इसे कंप्लीट करेंगे तो कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। आई होप आपको ये डिज़ाइन अच्छे से समझ में आया होगा और खूबसूरत भी ज़रूर लगा होगा। कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा। इस डिज़ाइन के लिए मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, तो उन सब के लिए मैंने इस डिज़ाइन को बनाया है। आई होप आपको ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।